शब्दपुर नाम के एक गांव में तिलक नाम का एक बैल अपनी पत्नी ढोलकी और बेटे गाजर के साथ रहता है। शब्दपुर गांव असल में एक द्वीप है, इसलिए गांव में आने या वापस जाने के लिए वहां के लोगों को नाव का इस्तेमाल करना पड़ता है। तिलक भी एक नाव चलाने का काम करता है। वो अपनी नाव में लोगों को गांव के अंदर और पार छोड़ता है। आप तो हर रोज शाम होते ही घर लौटकर आ जाते थे, आज इतनी देर क्यों हो गई है?
कोई नाव में अपना बैग भूलकर चले गए थे। वो लेकर आएंगे ये सोचकर मैं वही और इंतजार कर रहा था।
तो क्या वो लोग वापस आए थे अपना बैग लेने के लिए?
हाँ, आए थे। उसमें कुछ खास दवाइयाँ थी। मैंने इंतजार किया, इसीलिए बहुत से लोगों की जान बच गई है। उन्होंने कुछ चॉकलेट्स दिए थे। ये गाजर को देखो। और हाँ, कल जल्दी लौटकर आऊंगा।
ऐसे तिलक और उसकी पत्नी और बेटा अपने छोटे से घर में जो है वही खाकर खुश रहता है। तिलक को कोई मुसीबत में नजर आए तो वो आखिर तक इसी के साथ रहता है। उसके एक इसी आदत से ढोलकी को हमेशा डर लगा रहता है।
तुम अकेले ये काम कर लोगे ना? उस पार मेरा भाई है, उसे ये सामान मिलते ही वो मुझे खबर कर देगा। ध्यान से लेकर जाना, बहुत ज्यादा कीमती सामान है। पूरे गांव में ये तुम ही हो जिस पर मैं भरोसा कर सकता हूँ। आप चिंता मत कीजिए साहब जी, दोपहर से पहले ही आपका सामान आपके भाई तक पहुंच जाएगा और मैं भी अपना घर लौट जाऊंगा। आज घर जल्दी जाने का वादा किया था।
ऐसे तिलक उस कीमती सामान को लेकर उस पार जा रहा होता है। तभी कुछ बुरे लोग तब से उनकी बातें सुनकर तिलक का पीछा करते हैं पानी में। इस बात से अनजान तिलक अपनी नाव चलाते हुए आगे बढ़ रहा था।
ए तुम वहीं पर रुक जाओ। अगर अपने घर जिंदा लौटना चाहते हो तो हम तुम्हें ऐसा मौका विनती करने पर भी नहीं देंगे दोबारा, इसीलिए समझदारी से काम लो। तुम लोग कौन है भाई और मुझसे क्या चाहते हो? मैं आज से पहले तुम में से किसी को भी नहीं देखा है। बातें बंद करो और चुपचाप अपनी नाव छोड़कर भाग जा यहाँ से। ज्यादा बोला या चलक बनाने की कोशिश करेगा तो बिना वजह मर जाएगा।
तिलक ना उनकी बातों से डरता है और ना ही उनकी कोई बात सुनता है। तिलक अपनी नाव को तेजी से चलाते हुए उससे जितना दूर हो सके उतना दूर जाने की कोशिश करता है, लेकिन तिलक अकेला था और वो ज्यादा, इसलिए तिलक उन सब से ज्यादा देर तक भाग नहीं पाता है। आज वो दोपहर तक ही लौटकर आने वाले थे। अंधेरा होने को है, वो अभी तक आए क्यों नहीं है? काम खत्म होने में और कितना वक्त लगेगा?
यकीन करो, मैं भी इसी बात से चिंता हूँ ढोलकी जी। मुझे तिलक पर पूरा भरोसा है, लेकिन काफी देर हो गई है। मैं कल खुद ही इस बात का जांच करूंगा।
ऐसे कहते हुए वो बैल अपने घर चला जाता है, लेकिन ढोलकी ऐसे ही चुप नहीं बैठ पाती है। वो अपने पति को ढूंढने के लिए जाती है। उस अंधेरी रात में अपने बेटे गाजर को लेकर ढोलकी तिलक हमेशा जहां से काम शुरू करता है वहां पर देखने के लिए जाती है। वहां पर नाव में तिलक की लाश पड़ी हुई थी। वो देखकर ढोलकी, ये क्या हो गया आपके साथ? किसने किया ऐसा? ऐसा कौन कर सकता है ऊपर वाले? ऐसे कहकर रोते हुए बड़ी मुश्किल से तिलक की लाश को उस नाव से बाहर निकलकर लाती है ढोलकी और अपने बच्चे गाजर को संभालते हुए थोड़ा थोड़ा करके रात भर मेहनत करके अपने पति की लाश को घर तक अकेले लेकर आती है ढोलकी। बड़े गुस्से में आया हुआ वो बैल ढोलकी को देखकर,
ये क्या हो गया है तिलक के साथ? ये जरूर उन्हीं समुद्री लुटेरों का काम होगा। मैंने उनके बारे में बात तो सुनी थी, लेकिन वो बातें सच है। ये बात मैं पहले ही जान जाता तो तुम अकेली नहीं पड़ती ढोलकी। मुझे माफ कर दो।
ऐसे कहते हुए वो बैल ढोलकी के साथ मिलकर तिलक का अंतिम संस्कार करते हैं। उसके बाद से ढोलकी अकेले ही अपना गुजारा करने लगती है और नाव में सफर करने वालों को उन चोरों से सावधान रहने को कहती है। गिरिजापुर नाम के एक गांव में नागेश नाम का एक किसान रहता था। नागेश के खेत में हर साल अच्छी फसल होती है, जैसे कि बाकी के किसानों के खेत में होती है, और इस बात से नागेश खुश भी था।
इस बार तुमने कुछ ज्यादा ही जल्दी से अपनी फसल काट दी है नागेश। मैं भला अपना फसल क्यों काटूंगा, वो भी इतनी जल्दी? मैंने आज देखा तुम्हारे खेत में फसल ही नहीं थी, सोचा तुमने ही किया होगा, इसीलिए पूछ रहा था। अच्छा चलता हूँ मैं अब।
ऐसे कहते हुए वो व्यक्ति वहां से चला जाता है। नागेश को समझ में नहीं आता है कि वो व्यक्ति सच कह रहा था या मजाक कर रहा था, इसलिए नागेश एक बार अपने खेत के पास जाकर देखता है। वहां पर सच में फसल नहीं थी। वो देखकर नागेश
ये क्या हो गया? मेरा सारी फसल कहाँ पर गई? मेरी सारी मेहनत कहाँ चली गई? मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है।
नागेश को कुछ भी समझ में नहीं आता है। वो बहुत देर तक अपने खेत के पास बैठ बैठ कर घर लौट जाता है। क्या बात है जी, आप इतने परेशान क्यों हो? सब ठीक तो है ना?
कुछ भी ठीक नहीं है। पता नहीं ये सब मेरे साथ ही क्यों होता है।
ऐसे कहते हुए नागेश अपनी पत्नी को सारी बात बताता है। वो बात सुनकर नागेश की पत्नी भी दुखी होती है, लेकिन उसे वो फसल गायब होने के पीछे का राज पता था। शायद आपको याद नहीं है, लेकिन आपने और आपके दोस्त पवन ने कुछ किया था। अच्छा या बुरा मुझे नहीं पता, लेकिन ये जरूर इससे संबंधित है। अपनी पत्नी की बात सुनने के बाद नागेश को भी ऐसा ही लगता है, इसलिए वो अपने दोस्त से मिलने के लिए जाता है। पवन भी अपने घर में उदास बैठा हुआ था। नागेश उसे वजह पूछने पर वो भी कहता है कि उसकी सारी फसल अचानक से गायब हो गई है।
मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है पवन। मुझे लगता है कि जरूर ये उसी की वजह से हो रहा है। हमें उसे कैदी नहीं करना चाहिए था। उसने हमें चेतावनी दी थी। शायद तुम सही कह रहे हो। चलो उसे आजाद करते हैं, इससे पहले कि वो किसी और की भी फसल बर्बाद कर दे।
नागेश और पवन ने एक चुड़ैल गाय को पकड़कर एक जादुई गाय जैसे घर में उस गाय को कैद करके एक बहुत बड़ी चाबी से ताला लगा दिया था, ताकि वो किसी और को परेशान ना कर पाए।
इसलिए उसे उस घर में बंद करने तक ही नागेश और पवन को पता था। उसके बाद क्या करना चाहिए ये उन दोनों में से किसी को भी नहीं पता था। इसलिए नागेश ने उस घर को वही अपने खेत में दफन कर दिया और पवन वो चाबी अपने खेत में छुपा दिया था। अब वो दोनों उसी को आजाद कर रहे हैं। आहा, कितना सुकून मिल रहा है इतने दिनों बाद ताजी हवा को महसूस करके। लेकिन वो दो राक्षस कहाँ पर है जिन्होंने मेरे ये हाल किया था? तुम दोनों ही तो हो वो राक्षस।
पवन, बाघ, हमने इसे आजाद करके बहुत बड़ी गलती कर दी है।
ऐसे कहते हुए पवन और नागेश भागने लगते हैं। वो भूतनी उनका पीछा करता हुआ गांव में आती है और सब तोड़ फोड़ करने लगती है। वो देखकर गांव वाले,
मैंने कहता था कि भूत सच में होते हैं, लेकिन कोई भी मेरी बात नहीं मानता था। कोई तो बचाओ मुझे इससे।
पवन अपने घर में जाकर छुप जाता है और नागेश अपने घर में जाकर छुप जाता है। नागेश अपनी पत्नी से कहता है कि उसने डर कर भूत को आजाद कर दिया है और ये भी कहता है कि ये सब कैसे शुरू हुआ है।
एक दिन पवन कहीं से अपने खेत में एक बड़ी सी चाबी पकड़कर लेकर आया था। उस चाबी पर एक मंत्र को पढ़ते ही अपने खेत से ये घर निकलकर आया और कहीं ये भूतनी चुंबक की तरह आकर उसमें कैदी हो गई। हम डर गए थे, इसीलिए उसे वहां पर दफन कर दिया।
ऐसी बात है तो उस चाबी को इस बार किसी समंदर के पास ले जाकर मंत्र पढ़ो, तब वो वहां पर कैद हो जाएगी और किसी को भी परेशान नहीं कर पाएगी। ठीक है कहकर नागेश अपना चेहरा छुपाते हुए पवन के घर जाकर सारी बात बताता है। ठीक है कहकर दोनों चाबी को समंदर के बीच में ले जाकर मंत्र पढ़ते हैं। वो बड़ा सा घर समंदर में आता है। वो गाय फिर से उसमें कैद हो जाती है और शायद इस बार हमेशा के लिए। नहीं मूर्खो, ये क्या कर दिया तुमने?